हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं Vinayak Tingloo आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tingloo में। मेरी जो आज की वीडियो रहेगी वो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे रहेगी। टॉपिक रहेगा dsum. dsum जो है वो एक पार्ट है आपके database functions का। अब database functions क्या होते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा। database functions जो होते हैं वो परफॉर्म करते हैं आपके बेसिक ऑपरेशंस को, just like sum, average, count, product etcetera. Totally twelve है। अभी हम बात करेंगे सिर्फ dsum की। बाकी जो ट्वेल्व है जिनमें से एक तो आज हो जाएगा और जो ग्यारह रह जाएंगे उन पे भी मैं कुछ वीडियो बाद में बना लूँगा। अभी के लिए सिर्फ dsum. तो आपके database functions की जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसका आपको बहुत ही ध्यान रखना होता है वो होता है आपका हेडिंग। ओके, जैसा कि आपको हेडिंग शो हो रही होगी, दो जगह पे लिखी है मैंने, एक ऊपर और एक नीचे। सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं होगा दोनों हेडिंग में, क्योंकि अगर आपकी हेडिंग थोड़ी भी अलग होगी, डिफरेंट होगी दूसरी हेडिंग से, तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि जो आपकी हेडिंग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके रिजल्ट को लाने में। तो शुरू करें अपना dsum. तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा एज यूजुअली, जैसे कि यहाँ पे मैंने कुछ आइटम्स के नाम ले रखे हैं, जैसा आप देख पा रहे होंगे, name of product, hard disk, pen drive, RAM, printer, desktop, laptop and memory card. RAM मैंने दो बार यूज़ की है, क्यों यूज़ की है वो भी आगे आपके साथ शेयर हो जाएगा। क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी में है, प्राइस पर आइटम, एक आइटम का प्राइस क्या है, मतलब एक हार्ड डिस्क जो है वो छः हज़ार दो सौ की है और मेरे पास पाँच हज़ार पड़ी है, तो टोटल अमाउंट आपके सामने निकल कर आ चुका है। ऐसे ही मैंने बाकी प्रोडक्ट्स को भी किया हुआ है। अब अगर मैं इनका टोटल निकालना चाहता हूँ सिर्फ हार्ड डिस्क का, तो मैं कौन सा फॉर्मूला यूज़ करूँगा जब मुझे सिर्फ हार्ड डिस्क का निकालना हो। ऐसे तो आपके सामने यहाँ पे शो हो रहा है, है ना, या हार्ड डिस्क का रहने देते हैं, थोड़ा इसको कॉम्प्लेक्स बना देते हैं। रैम का सम देखना चाहता हूँ मैं कि जितनी भी रैम्स हैं मेरे पास यहाँ पे उनका सम कितना बनता है। तो आपको इसका सम निकालने के लिए कौन से फॉर्मूले की जरूरत पड़ती है, सम इफ की, राइट। तो यहाँ पे भी लिख देता हूँ साइड पे सम if, tab की को हिट करूँगा। सबसे पहले रेंज पूछी जाती है, आपकी रेंज क्या है। तो मुझे रैम चाहिए ना, तो मैं रैम के पूरे के पूरे इस कॉलम का, मतलब जितने भी नेम ऑफ प्रोडक्ट है उनकी सिलेक्शन करूँगा। हो गया। क्राइटेरिया, आपका क्राइटेरिया क्या है? मेरा क्राइटेरिया ये रैम है, है ना, यही रैम निकालनी है ना मुझे, तो क्राइटेरिया मेरा रैम है, ठीक है। कॉमा का यूज़ करूँगा और आपका सम रेंज, सम रेंज मतलब कि आपका जो सम जहाँ पे निकला है जिसमें से आप रैम का सम निकालना चाहते हैं उस रेंज को सिलेक्ट करें। तो मेरा वो ये है, तो मैं इसकी सिलेक्शन करूँगा और एंटर को हिट करूँगा। रिजल्ट आता है सिक्सटीन करोड़ फोर्टी फोर लाख, राइट। दोनों का सम अगर किया जाए तो ये भी सेम यही आएगा। मैं आपको करके दिखाना चाहूँगा।
इन दोनों का, राइट, एंटर, देखिए सेम है दोनों आपके सामने है। तो सब प्रोडक्ट की मदद से हम ये कर सकते हैं। तो इसी चीज़ को अगर हम चाहे करना तो हम इसे dsum की मदद से भी कर सकते हैं। जैसे कि इक्वल टू dsum, टैब को हिट करेंगे, सबसे पहले डेटाबेस। ओके, डेटाबेस मतलब कि आपका जो डेटा है, जैसा कि मैंने आपको in the beginning of the video बोला था कि आपके जितने भी database functions होते हैं उसमें हेडिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो इसका डेटा जितना भी आप सेलेक्ट करेंगे आप हेडिंग के साथ सेलेक्ट करेंगे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। डेटाबेस में एक फॉर्मूला और भी काम आता है जो डीगेट है, जिस पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो भी इसका एक पार्ट है। कॉमा यूज़ करेंगे। इसके बाद मुझसे पूछा जाता है फील्ड, आपकी फील्ड की आप क्या निकालना चाहते हो। मैं टोटल अमाउंट निकालना चाहता हूँ, राइट, इसकी सिलेक्शन करूँगा, ओके, कॉमा का यूज़ करूँगा। क्या निकालना चाहता हूँ मैं, मैं रैम निकालना चाहता हूँ ना, तो मैं यहाँ पे दोनों की सिलेक्शन करूँगा। यहाँ पे नोटिस करने वाली बात, मैं खाली रैम को सिलेक्ट नहीं करूँगा, मैं नेम ऑफ प्रोडक्ट और रैम को सिलेक्ट करूँगा, क्योंकि मुझे हेडिंग की ज़रूरत है। तो इसकी हेडिंग ये टॉप वाली लाइन ही है ना, तो नेम ऑफ प्रोडक्ट के साथ मैं रैम की सिलेक्शन करके जब एंटर को हिट करूँगा तो रिजल्ट आता है 16 करोड़ 44 लाख, जैसा कि आपके सामने है। अब आप सोच रहे होंगे जितना टाइम कंज्यूम सम इफ ने किया उतना ही तो dsum ने किया, तो हम क्यों dsum का यूज़ करें, या मैंने ये वीडियो क्यों बनाई है जब सम इफ से ये काम प्रॉपर उतने ही टाइम में हो जाएगा जितने टाइम में dsum ने किया। पर दिक्कत आपके लिए तब आएगी जब आपके पास मल्टीपल क्राइटेरिया होंगे। मल्टीपल क्राइटेरिया से मेरा कहने का मतलब है, जस्ट लाइक मैंने नीचे में कुछ क्राइटेरिया रखे हैं जिनकी क्वांटिटी 5000 से ज़्यादा हो, मतलब कि जितने भी यहाँ पे मेरे आइटम्स हैं, प्रोडक्ट है, क्वांटिटी मैंने यहाँ पे लिखी है, मुझे रैम वो वाली दिखाई जाए, उन मुझे सम उसका दिया जाए जो 5000 से ज़्यादा हो और 1200 से ज़्यादा हो, प्राइस पर आइटम के हिसाब से, मतलब जिसका प्राइस 1200 से ज़्यादा हो और क्वांटिटी में जो 5000 से ज़्यादा हो, मुझे उस रैम का सम दो। तो यहाँ पे अगर मैं सम इफ्स का यूज़ करूँ, क्योंकि इधर सम इफ़ तो यूज़ होगा नहीं, सम इफ़ में एक क्राइटेरिया होता है, पर एक से ज़्यादा क्राइटेरिया जहाँ यूज़ होते हैं वहाँ पे यूज़ होता है हमारा सम इफ्स। ओके, सबसे पहले सम रेंज, सम रेंज को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, comma criteria range one, criteria range one मेरी नेम ऑफ प्रोडक्ट्स रहेगा, कॉमा का यूज़ करेंगे। फिर आपका क्राइटेरिया वन क्या है, आपका रैम है, फिर कॉमा का यूज़ करेंगे। क्राइटेरिया रेंज टू, ठीक है ना, आपकी क्राइटेरिया क्या है जिसके, जिसका आप रिजल्ट चाहते हो। मैं चाहता हूँ कि जिसका भी क्वांटिटी, जिसका भी, इससे मेरा मतलब है रैम का, क्योंकि मैंने क्राइटेरिया वन में रैम लिया हुआ है, जिसकी भी क्वांटिटी 5000 से कम है मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए जो 5000 से ज़्यादा है। तो क्राइटेरिया वन दे दिया क्वांटिटी का। अब मैं प्राइस पर आइटम, मैंने तीन क्राइटेरिया दिए मैंने, पहला रैम का, दूसरा ग्रेटर देन 5000 और तीसरा दूंगा मैं प्राइस पर आइटम, कॉमा का यूज़ करूँगा और यहाँ पे लूँगा जो जिसका प्राइस 1200 से ज़्यादा हो। एंटर को हिट करता हूँ तो रिजल्ट आता है 12 करोड़ 60 लाख। ठीक है, अगर यही चीज़ मुझे dsum की मदद से करना हो तो ये बहुत ही इंस्टेंट होगा और आपका इतना टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस नहीं रहेगा। करके दिखाना चाहूँगा। Equal to D sum, tab की को हिट करता हूँ। सबसे पहले डेटाबेस, डेटाबेस के लिए फिर से हेडिंग को ले लेता हूँ और साथ ही साथ में पूरे डेटा को कॉमा का यूज़ करता हूँ। अब मेरी फील्ड क्या रहेगी, मेरी फील्ड अमाउंट ही है तो टोटल अमाउंट की सिलेक्शन करूँगा। ख्याल रखिएगा आपने इस वाले टोटल अमाउंट को सिलेक्ट करना है, ना कि नीचे वाले को। कॉमा का यूज़ करूँगा। उसके बाद मुझसे पूछते हैं क्राइटेरिया, तो क्राइटेरिया में मुझे अब सिर्फ नेम ऑफ प्रोडक्ट और रैम को लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मुझे ये तीन क्राइटेरिया है ना मेरे, तो मैं तीनों की सिलेक्शन एक साथ करूँगा और प्रेस कर दूंगा एंटर। तो देखिए बारह करोड़ साठ लाख, ट्वेल्व करोड़ सिक्सटी लाख मेरे सामने रिजल्ट आ चुका है। तो इससे आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी कि आपको अगर दो क्राइटेरिया है या तीन क्राइटेरिया है तो आपको अपना फार्मूला लेंथी करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंगल dsum का यूज़ करें या मल्टीपल क्राइटेरिया के साथ dsum का यूज़ करें, फार्मूला आपका छोटा ही रहेगा। तो I hope आप समझ गए होंगे dsum का हम यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching the video.